आपसे दोबारा मिलकर खुशी हुई। इस वीडियो में मैं डिस्कस करूँगी मॉलिक्यूलर और अलग-अलग फार्मूला मासेस को। चलिए पहले मॉलिक्यूलर मासेस को देखते हैं। इसके नाम से ही आप जान गए होंगे कि मॉलिक्यूलर मास ही मास का मॉलिक्यूल है। तो आप इसे डिफाइन कर सकते हैं कि ये उन तमाम एटॉमिक मासेस का सम है उन एटम्स में जो मॉलिक्यूलर सब्सटेंस के एक मॉलिक्यूल में प्रेजेंट होते हैं। आप जानते हैं कि मॉलिक्यूलर मास कोवेलेंट कंपाउंड्स को रिप्रेजेंट करने के लिए यूज होता है या molecular compounds. For example chlorine Cl2, इसका मॉलिक्यूलर मास है 71 AMU। वाटर H2O, इसका मॉलिक्यूलर मास है 18 और कार्बन डाइऑक्साइड का मॉलिक्यूलर मास है CO2 जो है 44 AMU। चलें अब इस क्वेश्चन की एग्जांपल को देखते हैं। नाइट्रिक एसिड के मॉलिक्यूलर मास को कैलकुलेट करें। नाइट्रिक एसिड का फॉर्मूला है HNO3। तो पहले डेटा को निकालते हैं और जैसा कि मैंने आपको बताया, ये एटम्स के एटॉमिक मासेस का सम होता है जो कि मॉलिक्यूल्स में प्रेजेंट होता है, राइट? चलें देखते हैं। यहाँ हाइड्रोजन का एक एटम है, तो मैं हाइड्रोजन का एटॉमिक मास लिखूंगी जो 1 AMU के इक्वल है, जो कि नाइट्रोजन के एटॉमिक मास से फॉलो होता है, जो कि इक्वल है 14 AMU के, और ऑक्सीजन का एटॉमिक मास है 16 AMU। नाइट्रिक एसिड के फॉर्मूले को दोबारा देखते हैं। ये है HNO3। तो मॉलिक्यूलर मास फाइंड करने के लिए मैं ये करने जा रही हूँ। एटॉमिक मास H का प्लस एटॉमिक मास N का plus 3 times atomic mass O का। चूंकि हमारे पास फॉर्मूले में ऑक्सीजन के 3 एटम्स हैं, हमारे पास बचेगा 1 प्लस 14 प्लस 3 इंटू 16, जो बन जाएगा 1 प्लस 14 प्लस 48। और इन तीन एटॉमिक मासेस के एलिमेंट्स को ऐड करने के बाद मुझे मिलेगा 63, जो कि एसिड का मॉलिक्यूलर मास है।